हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग लॉगरिदम का प्रॉपर्टीज को आगे बढ़ाएंगे और आज कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज को पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रॉपर्टीज जो है मेरा ये है प्रोडक्ट फार्मूला। log में क्या होता है कि अगर आर्ग्यूमेंट प्रोडक्ट में आ जाए तो क्या होता है कि वो सम में बदल जाता है। जैसे क्या है यहाँ log m into n base a है, क्या हो गया है log m plus log n, base same ही रहा है, बेस कभी भी चेंज नहीं होगा, कुछ भी फॉर्मूला लगे बेस चेंज नहीं होगा, ठीक है। हाँ, यहाँ और ये कह सकते हैं if m comma n less than zero हो, then हम लोग ये फॉर्मूला जनरली ऐसे लगाते हैं log m n base a equal to log mod m plus log mod n, base a ही रहेगा, ठीक है। अच्छा, ये क्या है, कैसे है, तो इसमें कोई एक कोई बहुत बड़ी चीज़ है नहीं। क्यों? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि अगर m और n दोनों नेगेटिव है तो यहाँ log एग्जिस्ट कर जाएगा। क्यों? क्योंकि नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो गया, लेकिन यहाँ नहीं करेगा एग्जिस्ट। तो यहाँ एग्जिस्ट करने के लिए हमको क्या करना होगा, उसका मॉड लेना होगा, ठीक है। तो यहाँ क्या किया है कि बस आर्ग्यूमेंट को पॉजिटिव बनाए रखे हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग को, अच्छा इसका प्रूफ अगर देखना चाहते हैं तो प्रूफ भी देख सकते हैं। प्रूफ तो प्रूफ है बहुत सिंपल। क्या है भाई, तो जितना भी log अलग अलग टाइप का log दिख रहा है, log m n base a को x मान लीजिए, ठीक है, log m base a को y मान लीजिए, log n base a को z मान लीजिए, ठीक है। अब यहां से हम लोग क्या लिख सकते हैं एक्सपोनेंशियल फॉर्म में, m n equal to a to the power x। यहां से क्या लिख सकते हैं, m equal to a to the power y। यहां से क्या लिख सकते हैं, n equal to a to the power z, ठीक है। इतना तो हम लोग समझ रहे हैं। अब m और n की वैल्यू यहाँ पे रख देते हैं, ठीक है। तो m और n की वैल्यू यहाँ पे रखे तो a का power y into a to the power z equal to क्या आ गया, a to the power x। इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाए तो आ जाएगा a to the power y plus z, ठीक है, equal to a to the power x। यहाँ से क्या आएगा, y plus z equal to x। अब हम क्या कर सकते हैं, x के जगह पे x की वैल्यू रख दीजिए। x की वैल्यू क्या है, log m base n, क्या है log, इधर लिखिए log x की वैल्यू, इसको इधर लिख रहे हैं log m n base a equal to क्या हो जाएगा y plus z, y की वैल्यू बोलिए log m base a plus z की value log n base a। तो हमको समझ में आया, क्या आया, यहाँ log m into n है, वो क्या हो जाता है log m plus log n। Base को अभी हम लोग नहीं बोल रहे हैं, ऐसे भी समझते हैं याद रखने के लिए, ये आसान है। log m n क्या हो जाएगा, log m plus log n, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इसका बहुत ज़्यादा यूज होता है। अच्छा, इसको हम लोग जनरलाइज भी कर सकते हैं। जनरलाइज कहने का मतलब क्या है कि यहाँ तो एक ही दो ही प्रोडक्ट में है ना, आर्गुमेंट के प्रोडक्ट में दो ही नंबर है। हम लोग इसको चाहे तो चार पाँच दस पचास कर सकते हैं। तो जनरल फॉर्म क्या होता है, log n one N two, N three, इस तरह से है, बेस ए है, तो ये क्या हो जाएगा log n one, log n two, log n three, इस तरह से जाते रहेगा, हर जगह बेस सेम ही रहेगा, ठीक है। जितना प्रोडक्ट है उतना सम बन जाएगा, ठीक है, बिल्कुल। और जब 14 क्या है, ये तो प्रोडक्ट फॉर्मूला है ना, वो होता है डिवीजन फॉर्मूला, ठीक है। तो ये डिवीजन फॉर्मूला क्या कहता है भाई, तो ये कहता है कि अगर log m by n base a रहे, मतलब यहाँ आर्ग्यूमेंट क्या रहे, डिवीजन में रहे, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, अलग अलग कर सकते हैं, log m base a minus log n base a। अगर m और n दोनों वही फिर से निगेटिव है तो यहाँ मॉड आ जाएगा। आप हमेशा चाहे तो मॉड का यूज कर सकते हैं, क्योंकि पॉजिटिव भी रहेगा तो पॉजिटिव ही वैल्यू देगा, निगेटिव भी रहेगा तो निगेटिव वैल्यू देगा, ठीक है, सॉरी पॉजिटिव वैल्यू देगा। तो हम हमेशा चाहे तो मॉड का यूज कर सकते हैं। इसको भी जनरलाइज रूप से समझ सकते हैं। अच्छा, एक एग्जाम्पल ऐसा है, अगर ऐसा दिया हुआ है कहीं log एक्स वाई जेड बटा ये y alpha beta, base a ही मान लेते हैं, तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं log x base a plus log y base a plus log z base a। जितना भी प्रोडक्ट में था वो प्लस का हो जाएगा और जितना भी डिवीजन में रहेगा वो माइनस का आएगा, minus log alpha base a minus log beta base a, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग समझते हैं, ठीक है। हम लोग यहाँ बेसिक से एडवांस हर चीज को करने वाले हैं, हर चीज को क्लियर कर रहे हैं, इसलिए इतना पढ़ना तो पड़ेगा ना भाई। हाँ, हर चीज को पढ़ना पड़ेगा। मैं चाहूँ तो शॉर्ट में ट्वेल्थ के लिए दो चार वीडियो बनाऊँ, फंक्शन खत्म, दो से तीन वीडियो काफ़ी है, ठीक है। इलेवन ट्वेल्थ दोनों का फंक्शन खत्म हो जाएगा। तो मैं वैसा भी वीडियो बनाऊंगा कि क्रैश कोर्स टाइप का, कि कम टाइम में बच्चों को ज़्यादा मार्क्स कैसे आ सकता है, ठीक है। तो वैसा बहुत ही कम रहेगा, एक महीना में का कोर्स रहेगा, कहानी खत्म हो जाएगा, ठीक है। पहले लेकिन आप लोगों के पास टाइम है, इसको बढ़िया से पढ़ लीजिए, बहुत फ़ायदा करने वाला है ये। आप बीएससी में जाइएगा, बीएससी आपका इंजीनियरिंग कहीं भी जाइएगा, मैथ्स कुछ लगेगा ही नहीं अगर यहाँ ये सब जान लिए तो, ठीक है। हाँ, एमएससी तक कोई दिक्कत नहीं आने वाला है, आपको एकदम मज़ेदार मैथ्स लगेगा और बहुत आसान लगने लगेगा, क्योंकि यही सब का यूज क्या है बीएससी में बढ़िया से करना सिखाता है, ठीक है। हम लोग तो पहले से जान रहे हैं, ठीक है। हाँ, तो ये था डिवीजन फॉर्मूला, इसका प्रूफ हम लोग देख सकते हैं वैसे ही जैसे प्रोडक्ट फॉर्मूले का देखे थे, ठीक है। तो मेरा 15 नंबर जो प्रॉपर्टी है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कहीं कहीं यूज होता है लेकिन ये बहुत ही ब्लंडर यूज होता है, ठीक है। हाँ, ब्लंडर मिस्टेक के लिए यूज किया जाता है, लेकिन मैं यहाँ बोल रहा हूँ कि बहुत ही भारी मात्रा में ये मिस्टेक करवाता है, ठीक है। इसलिए इसको ध्यान से समझना है। A to the power log c base b, यहाँ क्या होता है ना, इसका बेस और इसका आर्ग्यूमेंट को हम लोग चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इसको लिखते हैं c to the power log a base b, ठीक है। बेस सेम ही है, क्या हो गया है आर्ग्यूमेंट ए और यहाँ का बेस चेंज हो गया है, ठीक है।
इसका प्रूफ के लिए हम लोग एक प्रॉपर्टी पहले समझ लेते हैं बढ़िया से। A to the power log n base a था, हम लोग क्या लिखते थे, एन लिखते थे। मतलब समझ में आया कि कोई भी नंबर एन लिखा हुआ है, इसको हम लोग किसी भी बेस के फॉर्म में लिख सकते हैं। जैसे टू का बेस टू लेना है तो लिखिए टू का पावर log बेस टू, और एन एन को लिखना है तो एन लिखिए, ठीक है। हमको एक्स वाई जेड को लिखना है, ठीक है। अगर थ्री के पावर में तो लिखेंगे थ्री का पावर log बेस यहाँ थ्री देंगे और यहाँ लिख देंगे एक्स वाई जेड। मतलब एक्स वाई जेड कुछ भी लिखना है, किसी भी बेस लेना है तो वो बेस यहाँ लेंगे, वही बेस सेम लेंगे और एक्स वाई जेड लिख देंगे। तो यहाँ मेरा एल एच एस क्या कह रहा है, a to the power a है log सी बेस बी, ठीक है। हमको इसको सी के बेस में लाना है, इस चीज को हम सी के बेस में लिख सकते हैं। कैसे, यहाँ सी देंगे और log यहाँ भी सी रखे, बस जो है उसको लिख दिए a to the power log c base b, ठीक है। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, बहुत ही इत्मीनान से इसको सॉल्व करेंगे। ये क्या है, सी, अच्छा ये आर्ग्यूमेंट का ये पावर है, क्या हो जाएगा, log के बाहर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इसको हम मल्टीप्लाई पहले से कर दिए हैं log c base b into ये बचेगा क्या, log ए बेस सी। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको अलग अलग कर देंगे। अलग अलग क्यों किए हैं समझ में आएगा, ये कर दिए हैं ऐसे log c base log b। अच्छा यहाँ कुछ नहीं दिए हैं तो रहने दीजिए ना भाई, टेन मान लीजिए कुछ नहीं दिया हुआ है तो ठीक है। ये हो जाएगा log a base log c, ठीक है। अब क्या है कि ये log c log c cut गया है, ये बचा क्या, तो c to the power log log a by log b। तो हम चाहे तो इसको लिख सकते हैं c to the power log a base b, a base b। तो यही लाना था, क्या है, a to the power log c base b को हम लोग लिख सकते हैं c to the power log a base b, ठीक है। तो यहाँ क्या हो रहा है, आर्ग्यूमेंट चेंज हो जा रहा है, ठीक है। बेस हर जगह सेम है, आर्ग्यूमेंट क्या हो जा रहा है, चेंज हो जा रहा है। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, कभी कभी इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन हर जगह ये यूज करवाता है, ठीक है। इसलिए इसको हम लोग ध्यान से पढ़े हैं, अच्छे से पढ़े। अच्छा अब हम लोग थोड़ा सा log का ग्राफ देखते हैं, ठीक है। ग्राफ भी हम लोग पढ़ते चलेंगे। तो ग्राफ कैसा होता है log का ग्राफ, तो हम लोग को समझने के लिए बहुत ही ध्यान से समझिए कि log जो होता है बूढ़ा फंक्शन होता है। कैसा फंक्शन होता है, बूढ़ा फंक्शन। तो इसका ग्राफ कुछ ऐसा जाएगा, देखिए ये बूढ़े आदमी की तरह है, ठीक है। तो ये होता है log का ग्राफ। अच्छा एक log का ग्राफ ऐसा भी होता है, ये रहा log का ग्राफ, ठीक है। और दोनों में क्या डिफरेंस है हम लोग बारीकी से समझेंगे। एक्स वाई ये ओरिजिन है, ये है एक्स, ये है वाई, ये है ओरिजिन। अच्छा log बूढ़ा फंक्शन ही क्यों होता है, तो इसका हम लोग जवाब यहाँ से समझ सकते हैं। देखिए ना, ये log टेन बेस टेन क्या होता है, वन। अब log क्या होता है कि हंड्रेड बेस टेन क्या होता है, टू। तो देख रहे हैं देख रहे हैं इसका क्या है, टेन से हंड्रेड, ये ten eleven log eleven base ten, one से कुछ बड़ा log twelve base ten, log thirteen fourteen fifteen, ऐसा बढ़ते जाएगा, लेकिन वैल्यू बहुत कम बढ़ रहा है, ठीक है। हाँ, तो ये बूढ़ा का ही तो काम है ना, जो बहुत धीरे धीरे कामों को करता है, ठीक है। तो उसी तरह यहाँ क्या है, टेन से ये हंड्रेड हो गया और वैल्यू इसका वन से टू ही रहा है, ठीक है। तो एक्स तो स्पीड से भाग रहा है, लेकिन वाई जो है आराम आराम से जा रहा है, देख रहे हैं ना। हाँ, तो ये क्या है, बूढ़ा फंक्शन है, ठीक है। अब क्या है कि log हम लोग ऐसे समझते हैं, log x बेस ए, ठीक है, y equal to log x base a. X तो हम लोग जानते हैं कि पॉजिटिव है, ठीक है, तो डोमेन हम लोग को पता है कि क्या होगा, पॉजिटिव रियल नंबर, ठीक है। तो हम लोग यहां से भी समझ सकते हैं, पहले लिखते हैं डोमेन इसका क्या होता है, डोमेन, तो डोमेन होता है आर प्लस मतलब पॉजिटिव रियल नंबर, ठीक है। रेंज क्या होता है, तो रेंज यहाँ ऑल रियल नंबर होता है, क्या है, कुछ भी आ सकता है, देख रहे हैं। अच्छा, हम समझते हैं रेंज और डोमेन का ग्राफिकली मीनिंग क्या होता है, ठीक है। तो देखिए डोमेन का मतलब होता है कि एक्स एक्सिस पे कितना इमेज को कवर कर, एक्स एक्सिस को कितना वो ग्राफ कवर किया, क्या पूरे एक्स एक्सिस को कवर किया, पूरे अगर एक्स एक्सिस को कवर करेगा मतलब एक्स का ऑल वैल्यूज क्या पॉसिबल है। रेंज का मतलब हुआ वाई एक्सिस को कितना कवर कर रहा है, वाई को अगर पूरा कवर किया मतलब ऑल रियल नंबर उसका रेंज हो जाएगा। तो इसको देखने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ग्राफ के हर एक पॉइंट से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है, और देखेंगे कि एक्स एक्सिस को कहाँ कहाँ पे कट कर रहा है। तो मान लीजिए यहाँ से हम लोग वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे, ये और आगे जाएगा और एकदम इसके करीब आएगा, ठीक है। तो इस यहाँ से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करते ऐसे जाएंगे, ठीक है, ये सब वर्टिकल लाइन ड्रॉ करते हुए आगे जा रहे हैं और हमको समझ में आ रहा है यहाँ कि x का हर एक वैल्यू को यहाँ, ये x का कौन सा वैल्यू कंटेन कर रहा है, तो जीरो से जस्ट आगे का सारा वैल्यू कंटेन कर रहा है, ठीक है। इसीलिए इसका डोमेन क्या हो गया, जीरो से बड़ा, मतलब ऑल रियल नंबर। तो इसका डोमेन होता है, क्या होता है भाई, तो जीरो से बड़ा, ग्रेटर देन जीरो। यहीं से हम समझ सकते हैं। रेंज का मतलब क्या होता है, तो वाई एक्सिस को कहाँ कहाँ कवर किया है, तो यहाँ देखिए और ऊपर जाएगा, पहले यहाँ से समझते हैं, ओरिजिन को कवर किया ही, ये ग्राफ समझ में आ रहा है ना, यहाँ से ऐसे ड्रॉ कर रहे हैं, तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन हम ड्रॉ करते जाएंगे और देखेंगे कि वाई एक्सिस को कहाँ कहाँ, तो हमको पता चल रहा है कि ग्राफ बढ़ रहा है और बढ़ते बढ़ते जाएगा, वाई एक्सिस को और कवर करते जाएगा, मतलब पूरा वाई एक्सिस नीचे का कवर हो रहा है, ऊपर भी पूरा वाई एक्सिस कंटेन करेगा, क्योंकि आगे बढ़ते जाएगा वाई एक्सिस कंटेन होते जाएगा, ठीक है। मतलब क्या है, रेंज तो यहाँ वाई की ऑल वैल्यू पॉसिबल है, ठीक है, तो इसलिए रेंज क्या लिखे आर. तो कभी भी ग्राफ अगर दिया हो, ग्राफ से ही पता करना हो कि इसका रेंज बताइए, डोमेन बताइए, तो हम बता देंगे, ठीक है। जैसे इसी का बताना है नहीं, तो x देख रहे हैं हर एक और आगे जाएगा, तो x हर एक वैल्यू को कंटेन कर रहा है, y बस यहाँ से जीरो से ऊपर कंटेन हो रहा है, तो रेंज डोमेन हो गया ऑल रियल, रेंज क्या हो रहेगा, तो zero plus positive real number, ठीक है। हाँ, आर प्लस, तो डोमेन यहाँ ग्रेटर देन जीरो, रेंज ऐसा। तो ये दो केस क्यों बना भाई, दो केस, तो दो केस इसीलिए बनता है क्योंकि यहाँ जो बेस होता है ना वो बेस पे कंडीशन होता है। क्या होता है कंडीशन भाई, तो कह रहा है कि बेस ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए एंड बेस जो है वन नहीं होना चाहिए। तो ये दो केस में बच जाता है, जब जीरो से बेस जो है वन के बीच हो और एक क्या है कि बेस जब हो वन से बड़ा हो। तो ये कंडीशन हमेशा रहेगा बेस क्या है वन से बड़े के लिए, और ये कंडीशन हमेशा रहेगा बेस क्या है जीरो से वन के लिए, ठीक है। ये बेस जब वन से बड़ा है, ये बेस जब जीरो वन के बीच है, ठीक है, बेस जब वन से बड़ा है, बेस जब जीरो वन के बीच है। अब हम लोग इससे बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्या करेंगे, रिजल्ट्स को निकालेंगे, ठीक है। तो रिजल्ट्स को निकालते हैं यहाँ पे और देखते हैं क्या क्या रिजल्ट्स हम लोग के पास आता है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको मिटा देता हूँ, एक छोटा सा ऐसा ही ग्राफ बनाता हूँ, ठीक है, वहां से हम लोग देखेंगे। जैसे यही दो ग्राफ बना दिए छोटा सा, इतना भी वो नहीं होता है और नीचे से जाता है, ऐसा जाता है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा बुरा फंक्शन होता है ऐसा, x ये y, ये y, ये x, ये ओरिजिन। अच्छा, ये जहां पे ये कट करता है ये होता है वन, जहां पे ये कट करता है ये होता है क्या वन। क्यों होता है वन, क्योंकि हम अभी समझ जाएंगे, सब समझेंगे धीरे धीरे। तो अब आइए यहाँ बड़ा क्या क्या समझेंगे कि log, हाँ यही लिखिए, log x base a ये पॉजिटिव कब होता है। पहला क्वेश्चन का आंसर हमको मिलने वाला है कि log x base a positive कब होता है। तो देखिए पॉजिटिव होने का मतलब, log को पॉजिटिव होने का मतलब क्या हुआ, वो उस पूरे फंक्शन को पॉजिटिव होना। पूरे फंक्शन का पॉजिटिव होने का मतलब क्या हुआ, y का पॉजिटिव होना। तो हम देखेंगे कि y कहाँ कहाँ पॉजिटिव है, तो हम देखते हैं y तो यहाँ पॉजिटिव है भाई, ठीक है। अच्छा, जब भी हम कंडीशन बताते हैं तो कंडीशन x के टर्म में लिखते हैं, ठीक है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल के टर्म में लिखते हैं। तो पॉजिटिव कहाँ कहाँ है, मतलब x की वैल्यू वहां क्या क्या है, ठीक है। तो हम कहेंगे कि दो ग्राफ तो दो बनता है तो केस भी दो बनेगा। एक तो यहाँ पॉजिटिव है, एक कहाँ पॉजिटिव है भाई, यहाँ पॉजिटिव है, इधर पॉजिटिव है, ठीक है। तो कहेंगे कि जब बेस यहाँ क्या है वन से बड़ा है, बेस यहाँ क्या है जीरो से वन के बीच है। तो जब कहेंगे कि बेस वन से बड़ा हो, ठीक है, तब जो है पॉजिटिव कब होगा, जब x से x जो है वन से बड़ा होगा। तो यहाँ दो आंसर आएगा, x greater than one when क्या है a ग्रेटर देन वन, ठीक है, a मतलब base greater than one. Log positive कब होता है, जब x से बड़ा हो, x one से बड़ा हो और क्या है a भी वन से बड़ा हो, एंड यहां लिख सकते हैं X जब वन से बड़ा हो एंड क्या है, ए भी वन से बड़ा हो। पहला केस तो ये आ गया। दूसरा केस में क्या है कि जब बेस जीरो वन के बीच हो, तो x भी देख रहे हैं यहाँ जीरो वन के बीच ही है, तो क्या हो गया, x जब जीरो वन के बीच हो एंड बेस भी मेरा क्या हो, जीरो वन के बीच हो। तो पहला कंडीशन क्या हो गया कि log कब कब बड़ा हो, पॉजिटिव होता है, जीरो से बड़ा कब कब होता है, तो जब x one से बड़ा हो एंड ए वन से बड़ा हो। x कहने का मतलब आर्ग्यूमेंट वन से बड़ा हो और बेस भी वन से बड़ा हो तब पॉजिटिव होगा, या दोनों क्या हो, जीरो वन के बीच हो, ठीक है। दूसरा निगेटिव कब होगा, log x base a less than zero कब होगा भाई, तो एक कंडीशन तो ये है, दूसरा ये है। यहाँ क्या होगा कंडीशन, जब x one से बड़ा हो जाए एंड एक वन से बड़ा हो, एक जीरो वन के बीच हो, जीरो से ए वन के बीच हो, ठीक है। और क्या हो सकता है, और ये होता सकता है कि जीरो से एक्स ही वन के बीच हो जाए, मतलब आर्गुमेंट जीरो से वन के बीच हो जाए एंड क्या हो जाए, एक्स ए ए जो है वन से बड़ा हो जाए, ठीक है। तो कभी भी ऐसा दिया हुआ है log टू बेस थ्री, अगर ये पूछे कि ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव, तो हम देखेंगे कि आर्गुमेंट और बेस में क्या रिलेशन है। तो दोनों वन से बड़ा है तो हम इसको बोलेंगे पॉजिटिव। क्या होगा वैल्यू बाद में पता चलेगा, लेकिन इतना जरूर पता चल जाएगा कि ये जो है पॉजिटिव है। Log थ्री बेस नाइन क्या होगा, तो कुछ भी होगा पॉजिटिव होगा, ठीक है। Log one by two base three क्या होगा, निगेटिव होगा। क्यों होगा निगेटिव भाई, क्योंकि एक वन से बड़ा एक जीरो वन के बीच, ठीक है। Log one by two base one by four क्या होगा, पॉजिटिव होगा। क्यों होगा पॉजिटिव, क्योंकि जीरो वन के बीच दोनों है, बेस भी और आर्ग्यूमेंट भी। अच्छा, log hundred base one by two क्या होगा, तो ये निगेटिव होगा। क्यों निगेटिव, क्योंकि एक वन से बड़ा एक जीरो वन के बीच। अच्छा, ऐसा समझिए log वन बेस हंड्रेड ये क्या होगा, तो ये तो जीरो हम लोग जानते ही हैं, तो वो अलग बात है। हम लोग पॉजिटिव निगेटिव देखेंगे कि पॉजिटिव निगेटिव कब होता है। तो ये दो कंडीशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको जरूर लिखिए, अपने एक नोटबुक बनाइए, उसमें ये सब कम से कम नोट्स करते चलिए, ठीक है। हाँ, बहुत मजा आने वाला है। इनइक्वालिटी हम लोग पढ़ ही रहे हैं, तो थोड़ा सा और इस पे इनइक्वालिटी बेस्ड क्वेश्चन, सॉरी इस कॉन्सेप्ट को और समझ लेते हैं थोड़ा सा। ये सब कॉन्सेप्ट है, बढ़िया से इसको पढ़िए, ठीक है। एक और कॉन्सेप्ट ये है, बढ़िया से समझना है, log x one base a greater than log x two base a। देखिए अब ये दो log को कंपेयर किया गया है कि एक log जो है एक log से बड़ा है, तो आर्ग्यूमेंट में क्या रिलेशन होगा। तो यहाँ दो रिलेशन आता है, दो रिलेशन हमेशा इसीलिए बनता है क्योंकि यहाँ बेस जो है दो केस में आता है, ठीक है, बेस पे डिपेंड करता है।
तो कहेंगे कि x1 जो है x2 से बड़ा होगा वेन क्या है, a1 से बड़ा होगा, ठीक है। अगर a1 से बड़ा है तो समझिए कि सिंपल फंक्शन की तरह काम कर रहा है, ठीक है, और 1 से बड़ा नहीं है तो सिंपल फंक्शन की तरह काम नहीं करेगा, ये डिक्रीजिंग फंक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो क्या है कि a1 से बड़ा रहेगा तो इंक्रीजिंग फंक्शन, a1 से छोटा है तो डिक्रीजिंग फंक्शन। देखिए अभी इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग की बात की है तो थोड़ा सा समझ लीजिए। इंक्रीजिंग मतलब x को बढ़ाए y भी बढ़ा, x भी बढ़ा y भी बढ़ा, तो क्या हो गया इंक्रीजिंग। और डिक्रीजिंग का मतलब x तो बढ़ रहा है लेकिन y क्या हो रहा है, घट रहा है, ठीक है। हाँ, x यहाँ x बढ़ाते जाइए, ठीक है, y क्या हो रहा है, घटते जा रहा है, यहाँ y बढ़ते जा रहा है, तो जो बढ़ते जाएगा इंक्रीजिंग, घटते जाएगा डिक्रीजिंग। तो यह है डिक्रीजिंग फंक्शन, ए सॉरी इंक्रीजिंग, बढ़ता जा रहा है, यह है डिक्रीजिंग, ठीक है। तो ऐसा ही समझिएगा कि इंक्रीजिंग फंक्शन होता है तो क्या होता है, फंक्शन को एज it is हटा सकते हैं, ठीक है, इनइक्वालिटी चेंज नहीं होगा। डिक्रीजिंग फंक्शन रहेगा तो फंक्शन को तो हटा सकते हैं लेकिन क्या हो जाएगा, इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगा। तो यहाँ हम लोग log को तो हटा दिए लेकिन इनइक्वालिटी चेंज नहीं किए। जब ए वन से क्या हो, बड़ा हो, ए वन से बड़ा होता है तो इंक्रीजिंग फंक्शन होता है। अच्छा, एक्स वन जो है लेस देन एक्स टू हो जाएगा कब, वेन जीरो से वन के बीच में बेस हो जाए, ठीक है। हाँ, अच्छा यहाँ इक्वल टू रहे तो यहाँ इक्वल टू भी दे सकते हैं, ठीक है। लेस देन रहे तो लेस देन भी दे सकते हैं। लेस देन यहाँ क्या बन जाएगा, वही समझ लीजिए फिर से, log x one base a less than है log x two base a. क्या कंडीशन रहेगा भाई, तो दो कंडीशन चलने वाला है, x one less than x two ही रहेगा जब ए वन से बड़ा होगा, x one greater than x two हो जाएगा जब जीरो से ए वन के बीच रहेगा, ठीक है। तो ये सब बहुत सिंपल है, बहुत ही आसान है, इसको आप लोग ढंग से कीजिए, बहुत मजा आने वाला है। सेकेंड, हम इसको ऐसे समझ सकते हैं कि अगर एन वन एन टू से बड़ा है, एन वन क्या है, या एन वन लिखिए या एक्स वन लिखिए, एक्स वन से ही अभी समझते हैं। क्या है कि एक्स वन जो है ग्रेटर देन एक्स टू है, ठीक है, और एक्स वन एक्स टू दोनों पॉजिटिव लेकर चलते हैं, ठीक है। तब हम लोग इधर दोनों तरफ log ले सकते हैं, ठीक है, log एक्स वन इधर ले सकते हैं log एक्स टू। जब भी हम लोग log लेते हैं तो जो नंबर रहता है वो आर्ग्यूमेंट बनता है, ठीक है, बेस अपना मन से लेना पड़ता है, तो हम बेस ए मान लिए, ठीक है। तो इनइक्वालिटी चेंज होगा कि नहीं, तो एक बार तो नहीं होगा, एक बार होगा, log x one base a less than हो जाएगा log x two base a. अब आप समझ गए होंगे कि कब ऐसा होगा कब ऐसा नहीं होगा। तो ये कब होगा, when A one से बड़ा रहेगा, और ये कब होगा, when zero से ए वन के बीच रहेगा। तो जब ए जो है जीरो से वन के बीच है तब क्या होगा, इनइक्वालिटी चेंज होना ही होना है। ए अगर वन से बड़ा है इनइक्वालिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये सब मेरा कॉन्सेप्ट है। अब हम लोग क्या करेंगे, दो चार क्वेश्चन इस पे, दो चार या चार पाँच दस क्वेश्चन अभी डिस्कस करेंगे जो कि आपके कॉन्सेप्ट को और बिल्डअप करेगा, ठीक है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है।
तो यहाँ हम लोग डिस्कस करने वाले हैं तीन चार पाँच दस बहुत ही बढ़िया सब प्रॉब्लम को, ठीक है। तो ये सब बेसिक रहने वाला है, ठीक है। आज बेसिक करेंगे, कल एकदम स्टैंडर्ड लेवल का प्रॉब्लम करेंगे, ठीक है। तो क्या करना है, सॉल्व करना है टू का power x equal to five. तो देखिए जनरली हम लोग log का इसीलिए यूज करते हैं क्योंकि पावर में अगर वेरिएबल आ जाए तो वहाँ log का यूज करते हैं। तो लेंगे यहाँ पे दोनों तरफ log, लिखेंगे टेकिंग log बोथ साइड, ठीक है। अब log तो लेंगे लेकिन बेस का ध्यान रखना पड़ता है, log हमेशा बेस के साथ चलता है, ठीक है। जैसे क्या होता है, अर्जुन हमेशा श्री कृष्ण के साथ चलते थे ना, उसी तरह बेस हमेशा क्या होगा, log, log जो है हमेशा बेस के साथ चलेगा, इस बेस से हटा नहीं सकते। आपको हटाना है तो log को बेस के साथ हटा के फेंक दीजिए, नहीं तो लाना है तो क्या कीजिए, उसके बेस को भी लाना है, ठीक है। तो यहाँ बेस भी लेना पड़ेगा। तो देखिए का कि जिसके पावर में वेरिएबल है वही बेस यहाँ लेंगे, ठीक है। तो ऐसे लिखेंगे taking log base to both side, ठीक है। तब ये क्या हो जाएगा, ये देखिए ऐसा होगा, log बेस तो टू रहेगा, ये आर्गुमेंट में आता है टू का पावर एक्स इक्वल टू इधर हो जाएगा log बेस तो टू रहेगा, इधर हो जाएगा फाइव, ठीक है। अब देखिए हमको पता है एक्स आर्गुमेंट का पावर है, बाहर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा x log two base two equal to log five base two. नहीं, हमको पता चल गया अगर log टू बेस टू क्या होगा, वन होगा, ठीक है। क्यों, बेस और आर्गुमेंट इक्वल टू वन, तो x equal to हमको डायरेक्ट मिला log टू बेस फाइव, ठीक है। तो ये लॉगरिथमिक फॉर्म में इसका आंसर आने वाला है, तो यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर होगा, ठीक है। चलिए, तो ये मेरा क्या है, आंसर है। अब इसको मिटाते हुए चलते हैं, ठीक है, क्योंकि स्पेस बहुत कम है, स्पेस तो ऐसे बहुत है लेकिन वीडियो क्वालिटी बहुत लो हो जाता है, इसलिए मैंने स्पेस को कम कर रखा है, ठीक है। हाँ, और हम लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यह है आपका फर्स्ट बहुत ही आसान क्वेश्चन, ठीक है। सेकेंड मेरा क्या है, three to the power x क्या है, लेस देन सेवन। यहाँ इनइक्वालिटी आ गया है, तो ध्यान रखना होता है इनइक्वालिटी में क्या कि इनइक्वालिटी चेंज होगा या नहीं होगा। तो यहाँ देखते हैं चेंज होगा या नहीं होगा। तो यहाँ हम लोग दोनों तरफ टेकिंग log लिख, लिख रहे हैं। यहाँ log क्या लेंगे, बेस थ्री बोथ साइड। अच्छा, बेस थ्री लिए हैं, वन से क्या है, बड़ा है, तो log जब लेंगे या log को हटाएंगे, ठीक है, तो क्या होगा, बेस पे ध्यान देना है। बेस अगर वन से बड़ा है, नो चेंज, इनइक्वालिटी वही रहेगा। तो ये बन जाएगा log three to the power x, base तो थ्री है, लेस देन का less than log seven base three. यहाँ से ये एक्स इधर आएगा, ये वन हो जाएगा, x less than log seven base three, यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, वन बाय टू का पावर x है, ये ग्रेटर देन और इक्वल टू सिक्स है, ठीक है। कैसे इसको सॉल्व करेंगे, log लेंगे, कितना बेस, तो वन बाई टू, क्यों, क्योंकि यहाँ वन बाई टू है का पावर x। अब क्या होगा, ये इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगा, क्यों होगा, क्योंकि बेस जो हमने लिया है वो वन बाई टू है, ठीक है। अब ये वन बाई टू, ये x बाहर आ जाएगा और ये तो वन हो जाएगा, तो x less than equal to log base log six base one by two. तो ऐसे मेरा आंसर होने वाला है, ये आप लोग खुद कीजिए, ठीक है। रूट टू दोनों तरफ बेस रूट टू लीजिए, बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अब हम लोग इसको पूरे को मिटाते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा है क्या, इवेल्युएट log एट बेस फोर। पिछले भी वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने इसको किया था, ठीक है। यहाँ भी कर रहे हैं, क्यों, क्योंकि यहाँ कुछ प्रॉपर्टीज को हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो log एट बेस फोर हम इसको लिखेंगे log टू का पावर थ्री और ये टू का पावर टू। अभी हम लोग जानते हैं कि ये थ्री मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू डिवाइड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा three by two log two base two, ये तो वन होगा, आंसर क्या आ जाएगा थ्री बाई टू। आप लोग देखिए कि मैं फर्स्ट लेक्चर में ये था, फर्स्ट या सेकंड जो भी है वहाँ पे ये था, ठीक है। और क्या हुआ था कि हम लोगों ने बहुत सारा उसमें उसमें अच्छा वहाँ हम लोगों ने सीखा था कुछ कि कैसे बेस को चेंज कर सकते हैं, इसको करने में क्या होगा, जो भी हम लोगों ने वहाँ भी कुछ सीखा था, यहाँ भी हम लोग डायरेक्ट प्रॉपर्टीज के हेल्प से इसको बना सकते हैं, ठीक है। Log twenty five three base five किस फॉर्म पे है ये, log ट्वेंटी फाइव का पावर log क्या है थ्री बेस फाइव। या तो हम चाहे तो इस ट्वेंटी फाइव को फाइव बना दे या फाइव को ट्वेंटी फाइव, हमको फाइव इसको करना ज़्यादा आसान लग रहा है, तो हम लिखते हैं फाइव का पावर टू, ठीक है, और log थ्री बेस फाइव। क्या है ना कि अगर पावर m इंटू एन रहे तो मल्टीप्लाई हो जाता है, तो ये हो जाएगा फाइव का power two log three base five. अब इसको फाइव ये दोनों सेम है, डायरेक्ट थ्री नहीं लिख सकते हैं, क्यों, क्योंकि ये टू जब तक यहाँ से नहीं हटेगा मेरा काम नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये होगा log फाइव, ये हो जाएगा क्या थ्री का पावर टू, यहाँ फाइव तो रहेगा। अब ये आंसर डायरेक्ट आ जाएगा क्या नाइन। हम लोगों ने शायद पिछले वीडियो लेक्चर में नहीं देखा था, तो यहाँ देख लिए, बहुत ही अच्छा। चलिए ये थर्ड वाला बनाइए क्वेश्चन, ठीक है। तो मैं ये दोनों क्वेश्चन को मिटाता हूँ और यही थर्ड क्वेश्चन बनाने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या है, क्यूब रूट ऑफ नाइन, मतलब नाइन का पावर क्या है वन बाई थ्री, ठीक है। और इसके ही पावर पूरे होल पावर में क्या है वन बाई फाइव log क्या है थ्री बेस फाइव, यह थ्री बेस फाइव। अब देखिए नाइन, यहाँ तो पावर नाइन है, यहाँ पावर फाइव है, कोई कनेक्शन ही नहीं है, तो कनेक्शन पहले लाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये नाइन को पहले तो लिखेंगे थ्री का पावर टू, तो ये हो जाएगा थ्री का power two by three into में ये सब आ जाएगा one by five log three base five, ऐसा कुछ, ठीक है। हम चाहे तो क्या कर सकते हैं, इस log को चेंज कर सकते हैं ऐसे, ये हो जाएगा थ्री का पावर, ये है टू बाई थ्री इंटू में क्या है वन बाई फाइव इंटू, ये देखिए one by log three base five को लिख सकते हैं log फाइव बेस थ्री। समझ में आया क्या? बिल्कुल आया होगा। अब इसको तो मिटा ही दो भाई, तुम लोग तो लिखे हो ही। चल अब हम लोग इसको देखते हैं क्या, ये हो गया थ्री का पावर, देखिए ये टू बाई फिफ्टीन हो गया log टू बाई, सॉरी यहाँ नहीं है, पहले ही लिखिए two by fifteen log five base three. ये देखिए बेस दोनों सेम है, लेकिन आर्ग्यूमेंट ये फाइव आंसर नहीं होगा, क्या होगा फाइव का पावर ये वहां चला जाएगा टू बाई फिफ्टीन। तो ये है मेरा आंसर इसका, ठीक है। तो ये सब अच्छा क्वेश्चन है, मजे आ रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग को ये देखना है कि बहुत सारा log प्रोडक्ट में हो, log प्रोडक्ट में रहे तो कोई फॉर्मूला नहीं है भाई, ठीक है। log जब log जब भी प्रोडक्ट में रहे कोई भी फॉर्मूला यूज यहाँ नहीं होगा। तो हम लोग कैसे करेंगे भाई, तो अलग अलग कर देंगे। इसको लिखेंगे log seven by log three, ठीक है, कुछ कटना होगा तो कटेगा। Log nine by log four कटना होगा तो कटेगा। Log two by log seven, simplify करना था। देखिए log सेवन से log सेवन एक तो ऐसे ही कट गया है, ठीक है, थ्री और नाइन ये सब कटने वाला है। देखिए ये log थ्री ये तो ठीक है, one by log three into ये log नाइन को लिखेंगे थ्री का स्क्वायर, log थ्री का स्क्वायर, ठीक है, इस log फोर को लिखेंगे log टू का स्क्वायर, ठीक है, और ये बच गया है log टू ऊपर में, ठीक है, log थ्री log नाइन, ठीक है, अब log टू तो log टू ही है ये। अब देखिए ये क्या हो रहा है, ये वन बाई log थ्री, ये देखिए टू बाहर आ जाएगा, इसका भी टू बाहर आ जाएगा, two log three two log two. Next क्या लिखेंगे, ये log टू, ये देखिए क्या हो रहा है, ये टू से टू तो कट ही गया, ये log टू से log टू, ये log थ्री से log थ्री, आंसर क्या आ गया वन, ठीक है। तो जिस तरह से ये वन आया है उसी तरह से ये भी अलग अलग होकर क्या हो जाएगा, टू थ्री थ्री से ये कटता जाएगा, ठीक है, ये फोर कुछ वैसा ही बनेगा, ठीक है, और लास्ट में क्या आ जाएगा log टू बेस हंड्रेड, ऐसा ही कुछ इसका आंसर आने वाला है, ठीक है। तो इसको खुद से कीजिए और, और कोई है क्या नहीं, और बहुत मजे कीजिए। नहीं हम लोग नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट लेवल का प्रॉब्लम करेंगे, ठीक है। तब तक अपना ख्याल रखिए, खूब मस्ती कीजिए, साथ ही साथ खूब पढ़ाई कीजिए। Best of luck.